हालो फ्रेंज, गूड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब, आपको मैंने एक पर अपने ब्लॉंड में दिखाया था कुल दिल पहले, कि चीडिया के बच्चे हमारे घर में वेते और वो बड़े हो गए हैं, तो उस समय तो काफी छोटी थे और मा के लिए आश्रित थे, मा पर ही देखिए, देखिए, ये बच्चे कितने बड़े हो गए हैं, मैंने इनके लिए एक छूला जैसे तयार किया है, ये छूला इसलिए तयार किया कि मैंने, क्योंकि यहां पेरिंग का नेश्ट हुआ करता था, इस जगह पे, इस जगह पेरिंग का नेश्ट हुआ करता था, औ और वो नेश्ट जो है वो गिर जाया करता था और बच्चे भी कभी कभी गिर जाते थे और तो नमीचे ये जमीन पर यहां पर गिर गए थे इस जगह पर तो जब गिर गए तो मुझे लगा कि इनको चोट लगी होगी तो मैंने इंके लिए जूले का दिर्मान कराया देखे मैंने इल्लो के लिए बनाया और अब जूला बनाने के बाद बच्चे इसमें अगरु हाराम से कि आप तेख सकते हैं इनके लिए यह जो आठा चालने वना होता है उसको जूले के रुपे बना कर उपर मैंने इसे उतान दिया है और मा आती है और मा खाना खिला के लिए उको जाती है कल तो यह बच्चे उड़ने को तयार थे आज भी मा आई थी उसमें वीडियो में नहीं ले पाया सौरी बट देखिए बचे जगे होए हैं दिल भर खाते हैं ऑद शाम को पांच बजे के बास सूव यौँ पांच बैध तक मम्मी और पापा इनके नदाराद रहते हैं और यह उसमें सूते हैं कि यह देखिए मुझे और से देखिए मुझे धर करकें सोय हुए है देखा आपने इस तरह यह बच्चे जाराम से जूले का अनन्द लेते हुए सोते हैं मुझे तो बहुत अच्छा लगता है इनको इस तरह से देखकर और पीछे हमारे बागान में आप देख सकते हैं एक ख्रिकी के बाहर बागान का नजारा है कि एक ख्रिकी के बाहर जो है यह बागान का नजारा है कि एक और आपको दिखाते हैं कि बच्चों को दिखाने में बहुत मज़ा हा रहा है मुझे कि देखिए कि देखिए कि बच्चों को को और से देखिए कि देखिए मैं छूमगा इनको कि देखिए कि यह उट गए अब सराल तो मा इनके गायव है मास हुआ आई थी मेरे बाइब बता रहे दी कि मास हुआ आई और बच्चों को खिला हम लाके गई करी करी पांच शी मेरे के बाद दो ती बार आके खिला के गई हैं और समय संयोग से मैं वीडियो नहीं लेपाया आप फिर बच्चों को दिखा पा रहा हूं और लोग बता है आप लोगों को अच्छा लगा यह वीडियो तो जरूर लाइक कमेट कीजिए सब्सक्राइब पीजिए शेयर के लिए यह घर का वीडियो है मैंने कोई एडिट नहीं किया है इसमें कुछ एडिटेड नहीं है और बाकी तो आप लोग देखी रहे हैं आज से नवरात्र चालू है आप सभी को माता का आशिश मिलता रहें श्री शुब नवरात्री तेंक्यू जैन जैन